बिहार के समस्तिपूर में अपराधियो का आतंग पंचायत समिती सदस्य पर किया समस्तिपूर में बेलगाम अपराधियो का तांडव थमने का नाम नहीं ले रहा है अपराधियो को खुली चुनोती देते हुए एक के बाद एक अपराधिक वारदातों को अंजाम दे रहे है वही पुलिस उनके सामने बेबस और लाचार बनी हुई है ताजा मामला मुक्तापूर के भगी रधपूर का है जहां बाइक सवार छे अपराधियों ने पंचायत समिती सदस सूरज महतों को उनके घर के पास हुई गोली मार दी जिसमें सूरज महतों को हाथ में एक गोली लगने के कारण वो बाल-बाल बच गए फाइरिंग की आवस सुनकर आसपास के ग्रामिरों ने एक जुठ होकर एक अपराधी को अपने कबजे में लेकर पुलिस को सुपूर्द कर दिया गिरफतार अपराधी विकास कुमार के पास से ग्रामिरों ने एक पिस्टल एक गोली और तीन बाइक भी बरामत कर पुलिस को सुपूर्द किया है बता दे की महिच कुछ दिनों पहले श्यामलाल की हत्या हुई थी उसे को लेकर उस गाउं में दो गुट में हमेशा तकरार होता रहा है पूरा मामला आपसी विवात का ही बताया जा रहा है वही इस खटना के विरोधने ग्रामिरों ने दर्वंगा समस्तिपूर मुखे सरक को घंटो जाम कर पुलिस प्रशाशन के खिलाफ जम कर नारेबाजी की और अपराधियों की गिरफतारी की मांगी समस्तिपूर से बिहार की आवाज समवादाता अमर्दीप नारायन प्रसाद की रिपोर्ट ग्रामिर लोग इसमें एक लड़का को पकरके रखे थे जिसको ठाना ले गया है तो बाइक वज़र अभी दूस्तिपूर की संग्या में है हम लोग परिशाद की आगलाए तो अक्यारी को अदो खता है कि अध्यारा का संवर्शन करता है और सब्सक्राइब करता है हम इस बार और पर पर्शाद को खबर कर रहे हैं कि हमारे हैं इंगumin जाब लोग पर्शासन को हम लोग किए है और पर्शासन किभी कुछ करवा वी किए यो अभी जो लोग जाते हैं इस कारण एक अवेधि हस्यार्श करते हैं और शारत मैनेज खुद बोला राए खारा था बोला राय चरहा राजीब है पिस्चल निकाल के अ कि अ कि अ कि दे भी को अ हारी ऑए इस सचातरां आउद दे गुचना ये ले दिए कि अ कि अ कि अ